तो क्या आप भी एक IIT-JEE या NEET एस्पिरेंट हैं या फिर फ्यूचर में इन एग्जाम्स का प्रिपरेशन करने का सोच रहे हैं? तो गाइस आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे ऐसी काफ़ी सारी stationery एंड एक्सेसरीज के बारे में जिनको यूज़ करके आप अपनी इस प्रिपरेशन जर्नी को काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनाइज कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको आज पता चलेगा ऐसा काफ़ी सारी stationery के बारे में जो आपके आसपास के शॉप्स पे इजीली मिल जाती है, बट क्योंकि आपको उनकी इन्फॉर्मेशन नहीं थी, आप अपनी प्रोडक्टिविटी उनको यूज़ करके बढ़ा नहीं पा रहे थे। तो मेरा नाम है अर्पित, आप देख रहे हैं Student Yard, जब हम आपके लिए लेके आते हैं इंडिया बेस्ट stationery कंटेंट। तो जब भी आप अपने IIT-JEE या NEET की प्रिपरेशन चालू करते हैं ना, एक चीज़ जो आपको बहुत क्वांटिटी में मिलती है वो होती है ये मॉड्यूल, शीट्स एंड डीपीपीस। एंड हम इन शीट्स को अपने बैग में डायरेक्ट डाल देते हैं, जिससे थोड़े ही टाइम इनकी कंडीशन बहुत खराब हो जाती है। तो गाइस आप यूज़ कर सकते हैं कुछ इस टाइप की क्लिप फाइल। इससे फ़ायदा ये होगा कि जब भी आपको नया मॉड्यूल शीट मिलेगा तो आपको बस उसको उसमें अटैच कर लेना है एंड इसके प्लास्टिक कवर की मदद से ना जो आपको मॉड्यूल है वो लंबे टाइम तक फोल्ड वगैरह नहीं होगा, उसके एजेस ब्रेक नहीं होंगे एंड आप उसको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। दूसरा तरीका हो सकता है इस टाइप की रिंग फाइल यूज़ करना। इसमें बेसिकली आप अपनी जो भी शीट डीपीपी उसको कंप्लीट होने के बाद एक उसमें होल पंच कर सकते हैं, देन उसको यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। इससे आपके पास एक बहुत बड़ा कलेक्शन बन जाएगा एंड लंबे टाइम तक आपकी शीट प्रिजर्व रहेगी। एंड अगर आपको डेली लाइफ में ये Files कैरी करने में थोड़ी बल्कि लगती हैं तो आप इस टाइप के सोलो की तरफ से ये जो फ्लैप्स आते हैं इनको यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी हैंडी होते हैं, इनमें एक छोटा सा ऊपर जिपर होता है इस टाइप से एंड आप इसमें अपनी नॉर्मल जो लूज लीव्स हैं, पेजेस हैं, उसको एंटर कर सकते हैं एंड आपके बैग में भी ये फोल्ड नहीं होगा, साथ ही साथ कैरी करने में भी ये बहुत ही लाइट वेट होता है। इन सभी आइटम्स की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, साथ ही साथ आपको इनके नाम भी पता चल गया ना तो आप अपने आसपास की stationery शॉप से भी इनको सर्च करके परचेस कर पाएंगे। तो अब बात कर लेते हैं नोटबुक्स की। तो नोटबुक काफ़ी वैरायटी में अवेलेबल होती हैं एंड जनरल कुछ पॉइंट्स यही हैं कि आप 60 65 जीएसएम प्लस की नोटबुक खरीदें। साथ ही साथ आप स्पायरल अगर यूज़ करेंगे तो वो हर पेज में लिखने में काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है अगर आप एक मोटा रिकॉर्ड कर रहे हैं यूज़। बात करते हैं शॉर्ट नोट्स की। तो हमने एक वीडियो भी बनाया था जिसमें हमने आपको शॉर्ट नोट्स बनाना सिखाए थे। तो वही शॉर्ट नोट्स के लिए आप एक काफ़ी अच्छी नोटबुक खरीदें। कुछ नोटबुक मैं जो रिकमेंड कर सकता हूँ वो इस टाइप से दिखती है। यहाँ पे मेरे पास अनुपम की तरफ से आने वाली एंड स्कॉलर की तरफ से आने वाली काफ़ी सारी नोटबुक अवेलेबल हैं। ये आपको मिल जाती है काफ़ी सारे पेपर पैटर्न्स में, तो आपको रूल्ड, अनरूल्ड, डॉट ग्रिड ये सब पैटर्न देखने को मिलते हैं। यहाँ पे पर्सनली जो मेरा फेवरेट है वो अनरूल्ड और डॉट ग्रिड होते हैं, बट अगर आप स्ट्रेट नहीं लिख पाते हैं तो आप रूल्ड के साथ भी जा सकते हैं। अब ये जो नोटबुक्स होती है डेफिनेटली इनमें नंबर ऑफ पेजेस काफ़ी कम होते हैं, इनकी प्राइसिंग ज़्यादा होती है, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इनको ज़रूर परचेस करें, क्योंकि जब भी आप शॉर्ट नोट्स इनमें बनाएंगे ना, एक्चुअली नोटबुक काफ़ी इफेक्ट डालती है आपकी मेंटल स्टेट पे। जितनी अच्छी नोटबुक होगी ना आपको उतना मन करेगा नोट्स बनाने का। तो गाइज ये जो आप छोटा सा इन्वेस्टमेंट करेंगे अच्छी क्वालिटी की नोटबुक में, वो वर्थ इट रहेगा। अब गाइज अगला ऑप्शन जो बच्चे short notes and formula sheet बनाने के लिए प्रेफर करते हैं वो होते हैं लूज पेपर का यूज़ करना या फिर फोटो कॉपी पेपर का यूज़ करना। तो गाइज मैं यहाँ पे आपको तीन पेपर रिकमेंड कर सकता हूँ, जो कि है जेके कॉपियर, देन है हमारे पास जेके सिडार, देन है जेके बॉन्ड पेपर। अब इन तीनों पेपर में अंतर क्या है? सबसे पहले तो इनकी कॉस्टिंग का डिफरेंस है। बॉन्ड पेपर आपको 500 का आता है, जेके सिडार आपको 325, 300 का पड़ जाता है एंड गाइस जो जेके कॉपियर है वो इससे भी आपको सस्ता देखने को मिलता है। बट गाइज यहाँ पे जो पेपर क्वालिटी है ना उसमें डिफरेंस आता है। ये आपको 70 जीएसएम में देखने को मिलता है, Then cedar आपको देखने को मिलता है for hundred GSM and bond paper जो रहता है उसकी क्वालिटी तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। तो मेरे हिसाब से गाइज आपको ना इन तीनों में ये जो बीच वाला जेके सिडार है इसके साथ जाना चाहिए, क्योंकि गाइज इसका पेज भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है एंड आपको जीएसएम क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अब अगली प्रॉब्लम जो इन शीट्स के साथ आती है गाइज वो होती है कि इनको स्टोर कैसे करें, ऐसे तो ये नोट्स गुम जाएंगे। तो गाइज मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप इनमें होल पंच करें एंड इस टाइप की जो हमारी Ring Files आती है ना, इनमें सिंपली आप इनको स्टोर कर सकते हैं यहाँ पे रिंग को ओपन करके। इनकी अच्छी बात ये होती है कि आप अपनी नीड के हिसाब से ना इसको ओपन करके नोट्स को रीअरेंज भी कर सकते हैं। अब इस काफ़ी स्टूडेंट्स का कहना होता है कि हम इतनी बल्कि नोटबुक क्यों कैरी करते हैं साल भर जब हम थोड़े थोड़े पेजेस ही लिखते रहते हैं। तो बिल्कुल सही बात है। तो आपके लिए एक और सोल्यूशन अवेलेबल है, आप यूज़ कर सकते हैं कुछ इस टाइप की रिफिल नोटबुक। जैसे हमारे पास यहाँ पे क्लासमेट की एक नोटबुक है, इसका फ़ायदा यह होता है कि यहाँ पे काफ़ी पतली सी होती है, अच्छे पेजेस आते हैं, प्राइस भी सही होता है एंड गाइज इसमें आपको ऑलरेडी होल पंच्ड मिलते हैं, तो आप अपने नॉर्मल नोट्स नोटबुक में ले सकते हैं। एंड गाइज जैसे ही आपके नोट्स कंप्लीट हो या फिर जैसे ही नोटबुक भर जाए, आप सिंपली उसको इस टाइप की एक बड़ी रिंग फाइल में अटैच कर सकते हैं एंड गाइज वापस एक रिफिल परचेज कर सकते हैं। तो मान लीजिए फिजिक्स के नोट है तो आप एक एक करके उनको इस फाइल में लगाते जाइए, ऑटोमेटिक आपका एक बड़ा सा कलेक्शन बन जाएगा एंड गाइज आपके जो नोट्स रहेंगे वो इस फाइल की मदद से प्रिजर्व्ड भी रहेंगे। तो ये थोड़ा सा अनकन्वेंशनल वे है, बट अगर आपको छोटे छोटे नोट्स बनाने का शौक है, आप छोटी छोटी नोटबुक ले जाना चाहते हैं, चाहते हैं उनको अच्छे से स्टोर कर पाएँ, तो गाइज ये टेक्निक मुझे बहुत पसंद है। आते हैं सेगमेंट की लास्ट चीज़ पर गाइज, जो होती है प्लानर्स एंड मिनी डायरी। अब मैं प्लानर डेफिनेटली रिकमेंड करता हूँ, क्यों? क्योंकि गाइज IIT-JEE NEET एक ऐसा एग्जाम है जहाँ पे आपको प्लानिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है एंड आपका हर दिन, हर वीकेंड, हर मिनट प्लान होना चाहिए। तो गाइस इस टाइप का एक अच्छा प्लानर आप खरीदें एंड उस पर मेंशन करते जाएं कि भाई आज आपका गोल क्या है, आपको क्या होमवर्क मिला हुआ है, सारी डिटेल उस पर लिखें कि इवन आपका जो पूरा वीक है ना वो प्लान होना चाहिए कि भाई इतने बज के इतने मिनट पे मुझे ये चीज़ करनी है एंड then यहाँ पे इतना टाइम मेरा फ्री है। क्योंकि जितना स्ट्रक्चर्ड वे में आप खुद को प्रिपेयर करेंगे उतने अच्छे से आपका प्रिपरेशन हो पाएगा। अगला आइटम जो मैं रिकमेंड करता हूँ वो होती है पॉकेट डायरीज। काफ़ी बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि आप अपना होमवर्क करना भूल गए एंड रीज़न ये था कि आपको याद ही नहीं था कि होमवर्क दिया भी था। तो गाइस वहाँ पे आपको बहुत काम में आने वाली है। हमेशा इनको अपने पॉकेट में रखिए, जो भी होमवर्क आपकी फैकल्टी दे रही है उसको वहाँ पे नोट कर लीजिए जिससे आपको दिमाग में याद रहे। साथ ही साथ कई बार बैठे बैठे ना कुछ सॉल्व करते करते हमारे दिमाग में थॉट आता है कि यार ओके ये जो कंसेप्ट है इसको मुझे वापस क्लैरिफाई करना है, वापस मुझे पूछना है, तो उसको भी आप वहीं पर जॉट डाउन कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आप अपने कोई भी जो डाउट्स एंड क्वेरीज होंगी उनको रिजॉल्व कर पाएंगे। एंड साथ ही साथ कई बार हमें कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स होती है, जैसे हमारा कोई इंपॉर्टेंट एग्जाम है तो उसको आप वहां पे नोट कर लीजिए जिससे आप उसको भूले ना। एंड गाइस एक ऐसी इंपॉर्टेंट डेट जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी है वो है national scholarship admission test date. तो गाइस Unacademy आपके लिए लेके आ रहा है National Scholarship Admission Test जो कि IIT-JEE NEET aspirant and students of class nine twelfth और ड्रॉपर्स के लिए है। ये एग्जाम इस बार दोनों ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में होगा। इस बार आप लाखों बच्चों के साथ रियल एग्जाम सिनेरियो में कंपीट करेंगे। UNSAT पैन इंडिया होने वाला है on eighth and fifteenth of October. तो इस टेस्ट में कौन पार्टिसिपेट कर सकता है? तो अगर आप एक नाइन टू ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं या ड्रॉपर हैं एंड सोच रहे हैं अपने IIT-JEE या NEET की प्रिपरेशन स्टार्ट करने का या ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं तो गाइस आप इस टेस्ट में पार्टिसिपेट डेफिनेटली कर पाएंगे। UNSAT सारे सब्जेक्ट्स कवर करेगा लाइक फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथ्स और mental ability. We will also have an aptitude test for class 11th and 12th students of other streams like humanities and commerce. ये जो टेस्ट है वो 60 मिनट्स का होगा जिसमें आपको 50 टू 60 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। And hold on, we have more. Let's come to the reward section. इस एग्जाम के जो भी टॉप रैंकर्स होंगे वो जीत सकते हैं up to 100% scholarship, exclusive access to special rankers group which will improve your chances of ranking in the top 100 under the guidance of top educators. And सबसे बेस्ट है कि कुछ लकी विनर्स को and all expense paid trip to Euro Space Centre भी मिल सकता है। तो guys what are you waiting for? Description में लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके खुद को एनरोल करें एंड आप यूज कर सकते हैं हमारा स्पेशल कोड Studentyard10, जिससे आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा एंड आप सिर्फ 89 रुपीज में खुद को एनरोल कर पाएंगे। तो guys don't miss your chance and let's crack it. तो गाइस आते हैं हमें नेक्स्ट कैटेगरी पे जो है about pen, pencils and highlighters. अब गाइस मैं रिकमेंड करता हूँ जब भी आप नोट्स बनाएं तो मल्टीपल कलर पेन्स का यूज़ करें। उससे क्या होगा, आप अलग अलग चीज़ों को कलर कोड कर पाएंगे एंड अपने नोट्स को और एफिशिएंटली बना पाएंगे। गाइस मैं उसके लिए रिकमेंड करता हूँ colour pen sets from Pentel Energel. ये काफ़ी अच्छे पेन होते हैं, काफ़ी क्विक ड्राइंग होते हैं। उसके अलावा आप यूज़ कर सकते हैं गाइस यूनिबॉल की तरफ से आने वाले सिग्नो कलर सेट्स, ये वाटर प्रूफिंग भी आपको काफ़ी अच्छी प्रोवाइड करते हैं। एंड गाइस एक बजट सोल्यूशन अगर मैं आपको बताऊं तो आप यूज़ कर सकते हैं रोडिटो एंड लग्जर की तरफ से आने वाले फाइन लाइनर से काफ़ी कलरफुल होते हैं एंड चलने में भी बहुत स्मूथ होते हैं। अगर आपको यूज़ करना है बॉल पेन तो आप यूज़ कर सकते हैं गाइस पेंटोनिक की तरफ से आने वाले ये कलर्ड बॉल पेन का सेट। नेक्स्ट बात करते हैं अबाउट पेंसिल्स। तो गाइस मेरी यहाँ पे जो फेवरेट पेंसिल है, मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप नॉर्मल पेंसिल के बजाय ना Mechanical Pencils यूज़ करें, वहाँ पर आपको शार्प करने की पूरी दिक्कत खत्म हो जाती है। तो मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन यहाँ पे रहेगी पेंटेल की ग्राफ गियर 600। ये पेंसिल अराउंड आपको टू फिफ्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ में देखने को मिलती है, बट इसकी बिल्ड क्वालिटी एक्सेप्शनल है गाइस जिस प्राइस में ये आती है। इसमें आप लीड यूज़ कर सकते हैं अलग अलग ब्रांड्स की, जो भी आपको सस्ती मिल जाए इसका साइज़ के हिसाब से। एंड गाइस अगर आप एक बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो, तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप इसको परचेस करें, क्योंकि आपको बहुत सारे डायग्राम्स बनाने होते हैं एंड एक बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा। अगर आपको इससे थोड़े चीपर अल्टरनेटिव चाहिए तो आप यूज़ कर सकते हैं गाइस मैपेट की तरफ से आने वाली ब्लैक पेप्स। ये एक ऑटोमेटिक पेंसिल है। इसका मतलब ये होता है कि जब भी आप इसे लिखते हैं तो आपको बार बार क्लिक नहीं करना पड़ता एंड ऑटोमेटिक इसकी लीड निकल के आती जाती है जैसे जैसे खत्म होती जाती है। अब बात कर लेते हैं Highlighters की। तो जैसा आप जानते हैं पेस्टल Highlighters मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ। फ़ायदा ये होता है कि उससे बेसिकली टेक्स्ट बहुत ही माइल्डली हाईलाइट होता है एंड देखने में भी वो काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं एक अच्छे पेस्टल हाईलाइटर सेट में। एंड अगेन अगर आप एक NEET एस्पिरेंट है तो मैं डेफिनेटली बोलूँगा एक अच्छा हाईलाइटर का सेट खरीदें। बट अगर आपको थोड़ा सा सस्ता ऑप्शन चाहिए तो मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ गाइस इस टाइप के वैक्स Highlighters। अब इनका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि जब भी हम इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं तो हमें काफ़ी सारे अलग अलग टाइप की पेपर क्वालिटी में शीट्स मिलती हैं। अब हम हर बार तो पेपर क्वालिटी कंट्रोल कर नहीं सकते, तो हमारा हाईलाइटर कई बार ब्लीड हो जाता है। तो वहाँ पे वैक्स Highlighters आपके बहुत काम आते हैं, ये काफ़ी अच्छे दिखते हैं, पेस्टल कलर्स में भी मिल जाते हैं एंड गाइस इनमें ब्लीडिंग का कोई भी इशू नहीं मिलता है देखने को। एक और हाईलाइटर जो बजट में मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ जो पेस्टल भी है गाइस, वो है हौजा की तरफ से आने वाले ये कलरफुल Highlighters।
ये आपको अराउंड हंड्रेड रुपीज़ में देखने को मिल जाते हैं एंड काफ़ी लाइट एंड वाइब्रेंट शेड्स हैं। हमारी ऐसी काफ़ी और रिकमेंडेशन है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। अब बात करें अगर कुछ स्पेशल पेन्स की, तो यहाँ पे इनकी आपको ऐसा कुछ कंपलसरी नीड नहीं है, बट अगर होंगे तो अच्छे होंगे। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ एक थिक पेन जो कि मेरा फेवरेट है, पायलट का वी साइन पेन। ये आपको चार कलर्स में देखने को मिल जाता है एंड ब्लू रेड मुझे इसके काफ़ी पसंद है। काफ़ी थिक आउटलाइन या हेडिंग्स आप इससे डाल सकते हैं। अगला पेन जो आप यूज़ कर सकते हैं गाइज वो है पेंटेल की तरफ से आने वाले ये ब्रश पेन, या फिर आप टॉम्बो के फुडोनोसी के ब्रश पेन भी यूज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली आपको हेडिंग डालने में बहुत मदद करेंगे एंड इनसे डाली हुई हेडिंग बहुत ही क्रिएटिव लगती है एंड आपके शॉर्ट नोट्स बहुत ही अपीलिंग बन पाएंगे। तो गाइस एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको लगने वाली है वो होते हैं रूलर्स। तो देखिए रूलर्स तो काफ़ी सारे टाइप के आते हैं, नॉर्मल आप यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं आपको एक स्पेशल रूलर रिकमेंड करता हूँ जो कि होते हैं ये रोलर स्केल। इनका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है ना कि इन पे यहाँ पे मार्किंग दी गई होती है, जिससे ना काफ़ी बार आपको ना आड़ी टेढ़ी लाइन आप खींच देते हैं, तो ये इनके साथ नहीं होता है। आप इक्वली स्पेस लाइन इनके साथ काफ़ी ईजिली खींच पाएंगे। आप सिंपली इनको रोल कीजिए एंड लाइन्स ड्रॉ करते जाइए। तो टेबल्स बनाने के लिए, डायग्राम्स बनाने के लिए गाइज ये हाईली एक्यूरेट मेजरमेंट आपको प्रोवाइड करते हैं। तो मैं ज़रूर कहूँगा कि आप एक रोलर स्केल ज़रूर लें। एंड ये साथ ही साथ एक अगला टूल जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा वो होगा एक अच्छा ज्योमेट्री बॉक्स। तो हमारे पास एक पूरा वीडियो है इस पर, आप उस पर जाके देख सकते हैं कि भाई बेस्ट ज्योमेट्री बॉक्स कौन सा है। अगर आपको पूरा बॉक्स नहीं कैरी करना है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप सिंपल एक कंपास कैरी ज़रूर करिए अपने साथ। आप मैपिट किस टाइप के कंपास आते हैं वो कैरी कर सकते हैं, तो उससे आपको कहीं पे भी सर्कल्स वगैरह बनाने हैं, कुछ भी ड्राइंग करनी है, कुछ भी गोल चीज़ लिखनी है, तो वहाँ पे आपको वो बहुत ही मदद करेगा। तो अब आ जाते हैं हमारी थर्ड कैटेगरी पे, जो कि मेरे सबसे सबसे इंपॉर्टेंट है, जो है डेस्क ऑर्गेनाइजेशन। अब देखिए हमारे पास साल के एंड तक ना काफ़ी सारे pens, roller balls, notebooks, sheets, DPPs, modules collect हो जाते हैं जो कि इधर उधर पड़े रहते हैं। एंड गाइस आधे टाइम उस मैसी रूम में ना हमारा कंसंट्रेशन ही नहीं होता है ना, हम फोकस नहीं बना पाते। तो गाइस ऑर्गेनाइज रखना सब चीज़ों को बहुत इंपॉर्टेंट है एक एफिशिएंट लर्निंग प्रोसेस बनाने में। तो गाइस एक एक करके हम हर चीज़ को ऑर्गेनाइज करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपने पेन्स को ऑर्गेनाइज करने से। तो गाइस अपने पेन, पेंसिल, Highlighters को ऑर्गेनाइज करने के लिए मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ मरायो की तरफ से आने वाले ये कुछ डेस्क ऑर्गेनाइजर्स। इन पे हमारा एक डेडिकेटेड रिव्यू भी है, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इनमें काफ़ी सारी स्पेस होती है एंड आप जैसे यहाँ देख सकते हैं कि आप इनमें highlighters, pen, roller ball, gel pens, काफ़ी सारी चीज़ें एक बार में रख सकते हैं। इनका प्राइसिंग भी काफ़ी मुझे ठीक लगा एंड इनकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी आती है। अब अगली चीज़ होती है गाइस इन काफ़ी सारी मॉड्यूल्स एंड शीट्स को ऑर्गेनाइज कर पाना। तो गाइस इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं कुछ इस टाइप का आने वाला एक मैश ऑर्गेनाइजर। तो यहाँ पे आप इसको असेंबल कर सकते हैं कुछ इस टाइप से एंड गाइस ये काफ़ी अच्छे से बन जाता है। इसमें आपको काफ़ी सारी जगह मिलती है अपनी काफ़ी सारी अलग अलग सब्जेक्ट्स की शीट्स एंड मॉड्यूल्स को स्टोर करने के लिए। बट यहाँ पे हमेशा ध्यान रखें एकदम पाइल बना के इसको ना रखें, जो आपका काम होता जा रहा है, जो पुराने टॉपिक्स होते जा रहे हैं उनको आप किसी दूसरे ड्रॉर में शिफ्ट कर सकते हैं। एंड गाइस यहाँ पे आप उन शीट्स को रखें, उन मॉड्यूल्स को रखें जो आप अभी जिनको करंटली पढ़ रहे हैं। थर्ड कैटेगरी जो होती है गाइस वो मेरी पर्सनल फेवरेट है, वो होती है ऐसी वुडन ऑर्गेनाइजर्स की। यहाँ पे मेरे फेवरेट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आप अपने पेन, पेंसिल, हाईलाइटर तो रख ही सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे आपको अपनी नोटबुक रखने का भी स्टैंड मिल जाता है, अपनी शीट स्टोर करने का भी स्टैंड मिल जाता है।
एंड आप अपने कैलकुलेटर वगैरह भी यहाँ पे इजीली रख पाएंगे। तो, तो काफ़ी सारा आपको स्पेस मिल जाता है। इसका जो कॉस्टिंग होता है वो अराउंड सिक्सटीन हंड्रेड होता है एंड मेरे हिसाब से इसका जो प्राइस है वो ये वर्थ इट है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो वैसे अब आ जाता है हमारी लास्ट कैटेगरी पे। एंड अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम अब बात करने वाले हैं गाइस एक्सेसरीज के बारे में। तो काफ़ी सारी एक्सेसरीज हैं बट यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहली चीज़ होती है गाइस पीरियोडिक टेबल। अब आप चाहे जेई एस्पिरेंट हो या फिर NEET एस्पिरेंट हो, गाइस पीरियोडिक टेबल आपके पास होनी ही चाहिए। एंड पीरियोडिक टेबल से याद आया कि आप उसको डेफिनेटली अपने टेबल के सामने स्टिक करेंगे। तो गाइस टेबल को स्टिक करने के लिए या कोई भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला को स्टिक करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं इस टाइप की वॉल सेफ टेप। इसका फायदा ये होता है कि जनरली अपन जब नॉर्मल टेप को वॉल से पुल करते हैं तो वो कलर भी साथ में आ जाता है। तो अगर आप रेंट पर रहते हैं तो जो लैंडलॉर्ड होता है बोलता है अरे ये क्या कर दिया, या आपका पर्सनल घर भी है तो वहाँ पर दीवारें खराब होने का डर रहता है। तो वहाँ पर ये जो आपकी टेप होती है ये काफ़ी यूजफुल हो जाती है। अगली जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस वो है टेबल लैंप। काफ़ी बार ना टेबल लैंप में पढ़ने में हमें बहुत अच्छा लगता है, तो मैं रिकमेंड करूंगा एक अच्छी क्वालिटी का टेबल लैंप लें जिसकी लाइटिंग आप एडजस्ट कर सकें। जैसे यहाँ पे ये जो मेरा पर्सनल टेबल लैंप है ये विप्रो की तरफ से एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसमें आप लाइट इंटेंसिटी को चेंज कर सकते हैं, साथ ही साथ आप कलर टोन को भी चेंज कर सकते हैं डिपेंडिंग कि आपको कैसा प्रेफरेबल लगता है। बट यहाँ पे इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि ये रिचार्जेबल नहीं है, तो अगर लाइट चली जाती है तो मैं इसका यूज़ नहीं कर सकता। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि या तो आप एक टेबल लैंप ये ले लीजिए एंड साथ ही साथ एक सस्ता two hundred two fifty rupees का एक रिचार्जेबल लैंप भी रखिए जिससे कभी लाइट चली जाए तो आप उसको यूज़ कर पाएँ। या फिर गाइज आप एक अच्छा कॉम्बो ढूंढ सकते हैं जिसमें आपको ये दोनों फीचर साथ में देखने को मिल जाए। तो गाइज अगली चीज़ जो होती है वो होती है साइंटिफिक कैलकुलेटर। अब NEET वाले सोचेंगे कि हमको इसका क्या काम, तो गाइज फिजिक्स एंड केमिस्ट्री तो आपको पढ़ना ही है, तो वहाँ पे फिजिक्स में भी आपको काफ़ी ज़्यादा ये यूजफुल होगा। साथ ही साथ केमिस्ट्री में इन फिजिकल केमिस्ट्री आपको लॉगरिथमिक वैल्यू निकालनी पड़ती है काफ़ी बार, तो वहाँ पर आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। Next thing is guys sticky notes. तो स्टिकी नोट्स तो आपको पता ही है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको कुछ भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन लिखना है, आप बिना अपनी टेक्स्ट बुक को गंदा करें या फिर अपने नोट्स में बिना कुछ काटे उसको एक्स्ट्रा मेंशन कर सकते हैं एंड वहाँ पे इनको स्टिक कर सकते हैं। साथ ही साथ गाइस एक और अच्छी चीज़ होती है guys sticky flags. Sticky flags आपको नोटबुक में मदद करते हैं उनको ऑर्गेनाइज करने में। अगर आपको मान लीजिए एक कंसेप्ट है आपको मल्टीपल पेजेस में मिला है तो वहाँ पे आप सिमिलर कलर के स्टिकी फ्लैग्स लगा सकते हैं, उससे आपको पता लग जाएगा ओके पहले यहाँ थी देन यहाँ थी देन यहाँ थी। तो sticky flags are highly useful. And guys two last things, a water bottle and a clock. Water bottle बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल ग्लास में कभी भी टेबल पे पानी ना रखें क्योंकि स्पिल होने का खतरा होता है। हमेशा एक वाटर बॉटल अपने साथ रखें जिससे आपका पानी गिर भी जाता है तो वो स्पिल नहीं होगा। And second important thing is clock. ठीक है, क्लॉक तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूरा टाइम का ट्रैक रखना है एंड एक क्लॉक हमेशा अपने सामने रखें जिससे आप हमेशा अपडेटेड रह सकें। तो गाइस ये था हमारी तरफ से एक वीडियो जिसमें हमने आपकी IIT-JEE NEET की प्रिपरेशन जर्नी को सोचते हुए काफ़ी सारी चीज़ें बताई। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा एंड आपको कुछ चीज़ें तो ऐसी मिली होंगी जो आपको काम की लगी होंगी। अगर ऐसा हुआ है तो गाइस चैनल को विजिट कीजिए, ऐसा काफ़ी सारा कंटेंट है उसको चेकआउट करें एंड अगर चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ आप शेयर कर सकते हैं इस कंटेंट को अपने उन फ्रेंड्स के साथ जो कि IIT-JEE या NEET की प्रिपरेशन करने जा रहे हैं या ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रहे हैं। हो सकता है उनको ये काफ़ी हेल्पफुल हो एंड वो अपना काफ़ी टाइम बचा पाएँ ये स्टेशनरी एडवांस में परचेज करके।
तो मैं आपको मिलने वाला हूं guys in the next video. तब तक के लिए आप चेकआउट कर सकते हैं हमारा ये वाला वीडियो जिसमें हमने आपको बताया था कि शॉर्ट नोट्स बनाने का सबसे सही तरीका क्या है, एंड गाइस नीचे वाला वीडियो जिसमें आपको देखने को मिलेगा इंडिया में अवेलेबल सबसे best roller ball and gel pens कौन से हैं। तो I will see you in the next one guys, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।